दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Income Tax Recruitment 2024, income tax भर्ती 2024 की यहाँ पे बात हो रही है। अगर आप भी यहाँ पे इनकम टैक्स में आवेदन करना चाहते हो, अप्लाई करना चाहते हो, तो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट सीधी भर्ती यहाँ पे निकली हुई है 3560 पदों पे। टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट पास अगर आप हो तो आप 25 जुलाई 2024 से पहले पहले आवेदन कर सकते हो। जून जुलाई की ये वैकेंसी रहेगी। सभी महिला और पुरुष अभ्यर्थी रिसेंट में जिन्होंने यहाँ पे ग्रेजुएट पास किया है या फिर जिन्होंने ग्रेजुएट पास कर लिया है या फिर जो फाइनल ईयर चल रहा है आपका और रिजल्ट अभी अवेटेड है, तो वो सारे लोग यहाँ पे इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही यहाँ पे एमटीएस वाली वैकेंसी भी इसमें शामिल है, तो 10वीं क्लास वाले व्यक्ति भी इसमें शामिल हो सकते हैं। पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे, शुरू से लेके एंड तक इस वीडियो के साथ में आप बने रहिए। चलिए दोस्तों, अभी बात कर ली जाए यहाँ पे विस्तार में इनकम टैक्स में ग्रेजुएट पास जो भी विद्यार्थी है उनके लिए तीन हज़ार पाँच सौ उनसाठ पदों पर आवेदन मांगे गए हैं। यहाँ पे इनकम टैक्स भर्ती 2024 की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे आप income tax inspector, tax assistant और एमटीएस की पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हो। ध्यान रखना ये तीनों वैकेंसीज ऑल ओवर इंडिया महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए रहेगी। यहाँ पे सर्वाधिक वैकेंसी जो रहेगी वो एमटीएस वाली है। एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ होता है, जहाँ पे आप देखते हो फोर्थ ग्रेड से कंपेयर इसको कर सकते हो। इसके अलावा टैक्स असिस्टेंट, टैक्स ऑफिसर के या इंस्पेक्टर के नीचे की पोस्ट होती है और ये वैकेंसी एक हज़ार से ज़्यादा पदों पर निकली हुई है। साथ ही साथ इनकम टैक्स के चार सौ पद है और ये महिला और पुरुष अभ्यर्थी दोनों के लिए ग्रेजुएट ग्रेजुएट पास अगर आप हो तो आप आवेदन कर सकते हो। ध्यान रखना यहाँ पे मैं आपको एक तरीके से क्वालिफिकेशन भी साथ में बता देता हूँ। इनकम टैक्स इंस्पेक्टर की ग्रेजुएशन रखी गई है क्वालिफिकेशन, इसके साथ में असिस्टेंट के पद पे भी सेम ग्रेजुएशन है, प्लस टाइपिंग इसमें रखा गया है, यानी कि आपको टाइपिंग आना चाहिए। इसके अलावा एमटीएस की अगर मैं बात करूँ तो टेंथ क्लास, दसवीं क्लास अगर आप पास हो तो भी आप आवेदन कर सकते हो। सिंपल सा यहाँ पे टेंथ लेवल का ही पेपर आपका आएगा। इसके अलावा अगर सैलरी की बात की जाए, अभी वर्तमान में यहाँ पे एमटीएस के साथ में स्टेनो की पोस्ट भी आपको देखने को मिल सकती है। दोनों की वैकेंसीज यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे चारों वैकेंसीज में जो सैलरी प्रोवाइड की जा रही है वो प्रोबेशन के बाद में यहाँ पे जो दो साल का रहेगा उसके बाद में क्या सैलरी रहेगी उसका मेंशन किया गया है यहाँ पे। जैसे कि चौवालीस पैंतालीस हज़ार के आसपास इनकम टैक्स की चली जाती है, वहीं पच्चीस तीस के अराउंड टैक्स असिस्टेंट की, उन्नीस बीस के आसपास यहाँ पे स्टेनो और एमटीएस वाली पोस्ट के लिए रहेगी सैलरी, ये आप ध्यान रखना। इसके अलावा यहाँ पे ग्रेजुएट कर रखे हो तो आप आवेदन कर सकते हो इनकम टैक्स और वो जो भी मतलब ग्रेजुएट वाली पोस्ट है उसके लिए। यहाँ पे मैं डेट्स मेंशन कर देता हूँ। सबसे पहले ये आप देख सकते हो ग्यारह छः को ये रिलीज़ है। यहाँ पे आवेदन जो है वो बाईस छः से लेके पच्चीस सात तक चलेंगे, तो आराम से आप आवेदन कर सकते हो। इसके अलावा नीचे लिंक भी दे दूंगा, जब भी मतलब एग्जामिनेशन होता है या आवेदन पत्र भरे जाने की डेट आती है तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करके भी बता दिया जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।